Now students question number 25 A graph showing two sets of data simultaneously shown is known as, ठीक है? तो बच्चों इसको Double bar graph बोलते हैं, ये NCERT में हमने पढ़ रखा है CLASS 8 में, अगर आपको याद हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई सब्जेक्ट्स हैं, हिंदी इंग्लिश मैथ्स ले लेते हैं, ठीक है? सो हिंदी के सब्जेक्ट ये रहे, ठीक, और इंग्लिश के लिए सपोज ये रहा, और मैथ्स के लिए सपोज ये रहा, ठीक है? तो ये बार ग्राफ इस तरीके से Double bar graph बनाते थे। सपोज ये हिंदी सब्जेक्ट के लिए मान लो, ठीक, और ये इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए, ठीक है, और ये क्या है मैथ्स के लिए मान लीजिए, ठीक। तो ये देखिए ये वाला दिखा रहा होगा फर्स्ट सेशन को, सपोज ये दिखा रहा होगा क्लास, मान लो आप क्लास सेवन्थ में थे और जब ये क्लास एट्थ में आ गए तब के मार्क्स हैं आपके, ठीक। फर्स्ट वाला जो है वो क्लास सेवन्थ को दिखा रहा है, ये सेवन्थ को, और ये दिखा रहा है क्लास एट्थ को, ठीक, ये दिखा रहा है सेवन्थ को, और सेकंड वाला दिखा रहा है क्लास एट्थ को। इसको देखते हुए हमें पता चल रहा है कि हिंदी में मार्क्स क्लास सेवन्थ में कम थे और क्लास सेवन्थ में, और क्लास एट्थ में हम पहुँच गए तो हमारा हिंदी में इंप्रूवमेंट हो गया, ठीक। फिर इंग्लिश वाला जो सब्जेक्ट है क्लास सेवन्थ में हमारे लेस मार्क्स थे, एट्थ में पहुँच के इंप्रूवमेंट हो गया। मैथ्स में हमारे सेवन्थ क्लास में ज़्यादा मार्क्स थे, एट्थ में आके मार्क्स हमारे डिक्रीज हो गए, ठीक है ना। वैसे ऐसा होना नहीं चाहिए, अच्छी तरीके से पढ़िए नहीं होगा, ठीक है ना। बट यहाँ पे आप देख रहे हो टू सेशंस के, टू क्लासेस के डेटा को हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। क्लास सिक्स और एट्थ के, सॉरी सिक्स और एट्थ कह रहा हूँ, सेवन्थ और एट्थ के डेटा को हम कंपेयर कर रहे हैं कि भैया पहले हिंदी में कितने मार्क्स थे, अब कितने हो रहे हैं। इसी तरीके से मैथ्स और इंग्लिश के भी मार्क्स हम सेवन्थ और एट्थ क्लास के कंपेयर कर रहे हैं। तो इसको कैसे कंपेयर करते हैं, Double bar graph से, ठीक। सो इन्होंने हमसे यही बोला है, graph showing two sets of data. अब टू सेट्स ऑफ डेटा को अगर आप साइमल्टेनियसली यानी कि एक ही साथ दिखा रहे हो तो ऑब्वियसली आप कुछ ना कुछ कंपेरिजन कर रहे होगे, ठीक है। तो इसको हम किसकी हेल्प से करते हैं, Double bar graph की हेल्प से। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। So option D is the correct option.